अब एक देखो अभ्यास आपको हम बता रहे है जो है अभी से खाना पीने लिया यह लोग रखो इदर आरम से क्या आया है स्वामी जी कि लोगों को बड़ी चिंता रहती है हां हा अभी मिनाक्षी को भूग भी लग रही है अभी अभी पहले खाने का इंतिजाम कर लेते ना तो अच्छे डाइजेशन के लिए हमने सुर्य नमस्कार बताए दंडबेठक बताए आसनों में अब कितने आसन करना आसन में पदमासन में और फिर शरीर को देखो ऐसे उठा लेना खड़ाखे की भूख लगेगी एक गाउ की भासा का लोग व्यवार का शब्द लकड़ पत्थर हजम मने जो खाएं सो दो सो ग्राम तक घी हजम हो जाए मैंने मेहने में चार-चार पास-पास किलो घी खाया हुआ है और एक समय में एक एक दो-दो किलो दूद और एक दो-दो किलो दही पिया हुआ है एक समय में उसके लिए पांसो तो दड़ बैठक लगाते थे और फिर आसन करते थे हुषैन तो रोटी भी किनकर खाते है स्वामी जी बैठ करके और हाथों के बल खड़े हुआ है फिर रोटी खाते ही नी थे रोटी तो ऐसे नाम तारी कि एक रोटी खाले से अचा तो इसका मतलब आपका डाइजेशन जो सिस्टम है वो बहुत अच्छा है यह खाने में बहुत पट्की है मिनाक्षी तो देखो यह ऐसे पादमासन में ऊपर उठ जाना इससे कणाखी की भूख लगती है एक मिनिट उकना है लेकिन जल्दी नहीं आना है अब अगली बात पेट और डाइजेशन के लिए पाद आसन बतानों जो बहुत जरूरी है एक तो मंडूक आसन या योगमुद्रासन मंडूक आसन वजरासन में बैठ करके और योगमुद्रासन पदमासन में बैठके बाएं हाथ नीचे दया उसको पर पेट डाइजेशन हेक्तम चमरदस हो अच्छा होना बहुत जजरूरी है दयार अच्छा होना बहुत जरूरी है लिवान स्प्लेट से ही लेक्टियल से फैट एपजोब होता है अब मैं थोड़ा है साइंटिफिक मेकणिजम बताता हूं जी हम वजन घटाने के लिए भी तेज एक्सिसाइज बताते हैं उसमें फैट का लाइपोलाइसिस होता है फैट जो है वो मेल्ट हो करके एनर्जी में बदल जाता है एनर्जी में कनवर्ट हो जाता है और जो अंडर्वेट है जब वो एक्सिसाइज करते हैं उनका कालॉरी का बन करना यह कंड़ की मंद्व का संट के लिए मंद्व का स1 आगे जुग गए और इसमें पीछे जुग गए तो सुप्तवज्रासन सुप्तवज्रासन मन्डूक आसन में आगे जुग गए तो पेट अच्छा होगा आप पीछे जुखेंगे तो पीछ अच्छे होगी एक मिनट ऐसे कर ले और फिर अगला देखो अगला है लेट करके तीन अभ्यास कम से कम सब को कर ले एक ये पवन मुक्ताशन एक मिनट तक सौंस बाहर छोड़के पेट को ऐसे दबा के रखना और ऐसे रुके रहना जो सरीर दुबला पतला हो तो पूरे भी ऐसे पकड़ सकते हैं घुटने ऐसे एक दूसरे हाथ से एक दूसरे हाथ के घुजा को ऐसे पकड़ते हुए और ऐसे पूरा पेरों को दबा लिया घुटनों को साथी से लगा लिया एक मिनट तक ऐसे रहना ये पवन मुक्ताशन एक मिनट तक रहना है कि श्रासों की गती सामाना है कि यह सारे आसन को योगा सब्सक्राइब करना तो थकान भी दूर हो जाएगी यह तो जब जो मैंने एक्सराइब बताई है मैंने का ना सो दो सो ग्राम से लेकर आधा किलो तक पशीना बहेगा उसके बाद यह आसन करेंगे तो डाइजिस्शन बाथ जबरदस हो जाएगा जो खाएंगे पेंगे वह जम होगा शेरीर में लगेगा ने तो कहते हैं खाया पिया लगता नहीं है तो लगेगा तो फिर वजन बल बढ़ेगा, शरीर बल तो बढ़ेगा ही, मनोबल और आत्म वले ओग से प्रबल होता है, ये बड़ी बात है, उत्तान पादासन, एक मिनट तक ऐसे रोख करके रखना, एक मिनट तक, एक मिनट से पहले नीचे नील आना पैर, घुटने सीधे, पंजेते ने विए, वजन बढ़ाने के बहुत से आसन तो आप बता रहे हैं, लेकिन कई ऐसे मामले भी हैं, जहां पर हूप खाते भी हैं, लेकिन वजन बढ़ता भी नहीं है, और वजन बहुत फिट हैं वो, ऐसा कैसे हो जाता है, जैसे आप मिनाक्षी को जान रहें, मिनाक्षी ठीक ठाक तरीके से खाती हैं लेकिन इनकी सही होगी जो है और वो इनसे पॉजिटिव टाइव वाली इश्या रखती है कि मिनाक्षी डट के खाती भी है लेकिन वजन भी नहीं बढ़ता इसका ऐसा कैसे हो जाता है तो खाने पीने से बजन नहीं बढ़ता यदि आपका मैटवलिजम अच्छा है तो बोड़ी अपने आप सारी चीज़ों को सैट रखेगी डदेखो मैं यदी 2 किलोग बी गन्य का जूश पी जाओं तो मेरा शूगर नहीं बढ़ेगा मैं पचास ग्राम भी नमा क्वाज़ाओ तो मेरा वीपी नहीं बढ़ेगा मैं 200 ग्राम भी इखा जाओं तो मेरा कॉलिस्टोल नहीं बढ़ेगा क्यूंकि मेरा बोडिका подтयोर के लिए पादा मिनाक्षी आप अपने दोस्तों कह सकती है कि उनका मेटबोलिजम जो है वो आपसे कमजोर है कुलमिला के है ना सवामी जी इससे जूड़ी वी एक बात अर है सहामी जी कम से काम एक से दो चम dolphin घी सब को खाना चाहिए 15-25 ग्राम और जो एकसेसेज करते हैं उनको 50 ग्राम गाए का घी खाना चाहसचा है भैस का घी खा करते है बाड़े जैसी बुद्धी पाड़े जैसा भैसेशच जैसा सिरीर हो जाता है तो इसलिए गाए का घी गाए का धूथ सारी दुनिया में खाया जाता है, ये कोई मजभी बात नहीं, ये एक दम हैल्थ साइंस की बात है, आप कुछ कह रहे थे, सवामी जी बहुत से ऐसे लोग भी हैं, जो बहुत कम खाते हैं, दिन भर में दो चार रोटियां खाते हैं, लेकिन फिर भी उनका वजन ठीक ठाक रहत है, तो क्या कुछ और वज़े भी होती है, वेट मेंटेन रहने की, देखो, वेट तो मेंटेन ही रहना चाहिए, हर आदमी को कम से कम 20-25 मिनट तेज एक्सेसाइज करने ही चाहिए, जो तेज एक्सेसाइज ने कर पाएं, जैसे जो सूर्य नमसकार ना कर पाएं, दन बैठक लगा पाएं, आसन भी न लगा पाएं, तो देखो, हम मैं बता रहा हूँ, पार मिनट, वीदी ने मिनट 5,000-10,000 किलो कैलोरिया बंड कर सकते हो, और यह मैंने पुरा सेंटिपिक रिसर्च करके बोल रहा हूँ, अपने उपर भी प्रियो क्या लाइब के अंदर, यह बस्त तेजी से कर रहे हैं, मैं ऐसे पांच मिनट लगातार करता हूँ, अभी करके आया हूँ, मैं पांच से आठ, यह पूरा एक राउंड पूरा हो चुका है मेरा, मैं एक मिनट में 10,000 किलो कैलोरी कम कर लेता हूँ, यह बहुत बड़ी बात है, इसलिए मैं पूरी दुनिया को पूरे जोर से उद्घोश करके साथ है कहना चाहता हूँ, आप डीब ब्रीधिंग कीजिए, इसी से अपना वेड, बीपी, शूगार, अपना स्ट्रेक्चर, पूरा करेक्टर, बोड़ी का हार्डवेर, सोफ्वेर, सब कुछ कंट्रोल कर सकेंगे, एक से पांच मिनट यह डीब ब्रीधिंग, सामान निगती, मध्यम गती, तीन तरह से बता दिया, जिनको चरक्ते चाप्र देरोग, एस्तमा हर निया कमजोरी है, कमर में दर्द है, वे धीरे धीरे करना, जिन में मध्यम बल है वे मध्यम करना, और यह अग्यम और अनर्जेटिक, तो यह अग्यम दर्द है, यह बहुत जरूरी है, दूसरा कपाल भाती, यह पूरी बोड़ी का मैठा बली जब, पूरी बोड़ी एकदम पर्थेक्ट और शिक्स पैक बनेंगे, जिसकी चाहत हर किसी को है, और अब शिक्स पैक के साथ में, और जो मैं यह लोली क्रिया करता हूंने देखो, स्वामी जी, अभी आप कैलोरीज बन करने की बात बता रहे थे, लेकिन हमने देखा है कि लोग वेट बढ़ाने की कैलोरीज लेते हैं, लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि किन किन चीजों के जरिये में कैलोरीज और प्रोटीन लेना चाहिए? स्वामी जी, आपने नापा कभी? रूलिंग पार्ट्य पोजिशन में अच्छा पुरा चलता रहता है, लेकिन जो योग करेंगे, चापनिंग का चीना होगा और अच्छे दिन आएंगे, तीन शा होगा जीवाना योग से आपके तडियों कि हमारे योग के योग करोर लोगों के अच्छे दिन आ गए? जो अज़ दो सम्प्रदाय निर्पेक्ष हो गया है इसका है इसके जो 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 निर्पेक्ष हो गया है और जो में स्वामी जी जी एक रहे है अच्छा संगम हो गया है और पुरे देश में भी हिंदू मुसल्मान सब कर रहे हैं और यह सब के लिए जरूरी है और अब वर्षा भी आ गई है अरिद्वार में भगवान भी राजी हो गई है आजमान से पुस्प वर्षा होनी शुरू हो गई है स्वामी जी अब मिनाक्षी के पसंदिदा टॉपिक पर आते हैं डाइट